दोस्तों आज की इस वीडियो को आप एंड तक देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा क्या RUCHI SOYA का या ALOK INDUSTRIES का वाकई में कोई कंपैरिजन किया जा सकता है या नहीं, या ALOK INDUSTRIES में वो पोटेंशियल है कि वो RUCHI SOYA की तरह इस तरह का अपवर्ड मूव दे सके। Hello friends, I welcome you all to my YouTube channel Ease My Investment. दोस्तों ALOK INDUSTRIES का शेयर आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा में बना हुआ है। पिछले कुछ सेशंस में शेयर ने ज़बरदस्त मूव दिया है। दोस्तों चारों तरफ यही बातें हो रही हैं कि क्या ALOK INDUSTRIES दूसरा RUCHI SOYA बन जाएगा, क्योंकि दोनों ही शेयर को दोस्तों अभी रिसेंट में ही दूसरी कंपनीज ने टेक ओवर किया है एनसीएलटी में रेजोल्यूशन के बाद में। और RUCHI SOYA का शेयर भी बीस रुपये के आसपास लिस्ट होके वहाँ से हज़ार रुपये तक सर्किट टू सर्किट लगभग गया है। हालांकि बीच में कुछ टाइम के लिए सर्किट ब्रेक हुआ था, पर फिर से दोबारा अपमूव जर्नी शेयर ने स्टार्ट करी है। दोस्तों मेरी अपने चैनल्स की वीडियोस पर डिफरेंट प्लेटफॉर्म सोशल मीडिया पे मैंने देखा है, हर बंदा यही कह रहा है कि ये भी अगला RUCHI SOYA हो जाएगा। दोस्तों ये दोस्तों ये दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन कंपनी रिस्ट्रक्चर्ड हैं, रिसेंटली टेक ओवर किया है। हमारे पास बहुत ज़्यादा डेटा नहीं है दोस्तों, मैंने काफ़ी रिसर्च करी है, काफ़ी टाइम इस रिसर्च को दिया है मैंने, और दोस्तों कोशिश की है हर पैरामीटर पे इन दोनों स्टॉक को कंपेयर करने की। दोस्तों सबसे पहले मैं RUCHI SOYA की ब्रीफ में बात कर लेता हूँ। RUCHI SOYA का एक्वाजिशन जब पतंजलि ग्रुप ने किया तो दोस्तों उसमें क्या हुआ कि उन्होंने जो उसकी कैपिटल है, इक्विटी कैपिटल है, उसको 99% तक रिड्यूस कर दिया। पहले 66.8.82 करोड़ शेयर इशू थे, जिसको उन्होंने घटा के 66.82 लाख कर दिया। इसमें क्या हुआ दोस्तों कि जिसके पास 100 शेयर थे लिस्टिंग से पहले, जब RUCHI SOYA डीलिस्ट हुआ, जिसके पास 100 शेयर थे, तो जब नई दोबारा लिस्टिंग हुई एक्विजिशन के बाद में, उसके पास 100 की जगह सिर्फ एक शेयर रह गया। दोस्तों रिस्ट्रक्चरिंग के बाद जो पब्लिक होल्डिंग थी RUCHI SOYA में, वो घट के रह गई एक परसेंट और प्रमोटर की होल्डिंग निन्यानवे परसेंट के आसपास हो गई, क्योंकि उन्होंने इक्विटी को डाइल्यूट कर दिया 99%, 100 शेयर के बदले एक शेयर कर दिया। दोस्तों RUCHI SOYA का शेयर जब डीलिस्ट हुआ था 13 नवंबर को, तब उसके प्राइस तीन रुपये पैंतीस पैसे था, और जब वो रिलिस्ट हुआ दोबारा 28 जनवरी को तो सत्रह रुपये पचासी पैसे पे हुआ। पर दोस्तों जब RUCHI SOYA के जो पर दोस्तों RUCHI SOYA के जो ओरिजिनल शेयर होल्डर्स थे उनके साथ क्या हुआ, उनको 100 शेयर के बदले एक शेयर मिला है रिलिस्टिंग एंटिटी का, यानी 1000 शेयर वाले के पास में 10 शेयर रह गए। तो उसकी जो पहले उसने तीन रुपये पैंतीस पैसे, अगर हम क्लोजिंग प्राइस लें RUCHI SOYA का उस टाइम का जब वो डिलिस्ट हुआ है, उसके हिसाब से उसके एक शेयर की वैल्यू तीन सौ पैंतीस रुपये हो गई। सत्रह रुपये पचासी पैसे पे लिस्ट हुआ और उनकी एक कॉस्ट, वो भी सिर्फ, वो भी दोस्तों हम डीलिस्टिंग वाले डेट के हिसाब से ले रहे हैं। अगर उन्होंने ऊपर के रेट का लिया हुआ है इसकी तो बातें छोड़ दीजिए, अगर डीलिस्टिंग वाले दिन ही लिया है तीन रुपये पैंतीस पैसे के हिसाब से तो उसकी कॉस्ट बढ़ के हो गई तीन सौ पैंतीस रुपये, क्योंकि सौ शेयर के बदले एक शेयर मिला है और रिलिस्ट हुआ सत्रह रुपये पचासी पैसे पे। शेयर ने कंटिन्यू वहाँ से अपवर्ड जर्नी शुरू करी दोस्तों, छः सौ रुपये के आसपास सर्किट ब्रेक हुआ, दो तीन दिन लोअर सर्किट लगा और शेयर नौ सौ साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास आज बारह जून की जो क्लोजिंग है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
दोस्तों अब आप ये बात समझिए कि जो RUCHI SOYA के पुराने शेयर होल्डर हैं उनके लिए ये हज़ार रुपये का रेट ऐसा है कि तीन रुपये साढ़े तीन रुपये जो डीलिस्टिंग वाले दिन का प्राइस था वो दस रुपये पे लिस्ट हो गया। बस उनको साढ़े तीन रुपये से हज़ार रुपये के मूव का कोई बेनिफिट नहीं मिला है क्योंकि इक्विटी, इक्विटी पूरी ही डाइल्यूट हो गई। स्टॉक सत्रह रुपये पचासी पैसे पे लिस्ट हुआ, छः सौ रुपये के आसपास उसका सर्किट ब्रेक हुआ, तो वहाँ भी शायद ही कोई उसको ले पाया होगा। तो दोस्तों RUCHI SOYA में जो मोरओवर जो आपको ये प्राइस गेन दिख रहा है ये एडजस्टमेंट ज़्यादा है। ये सिर्फ ऐसा है कि तीन रुपये पचासी पैसे वाला दस रुपये लिस्ट हो गया और जिसका जिसका प्राइस अब हज़ार रुपये है वो पुराने शेयर होल्डर के लिए सिर्फ दस रुपये है। अगर ये इक्विटी डाइल्यूट ना होती और तीन रुपये पैंतीस चालीस रुपये जो डिलिस्टिंग का प्राइस था वो रिलिस्ट होके दस रुपये लिस्ट हो जाता, तो ये मोर ओवर ये सेम सिचुएशन थी जो इतना गेन आया है। अब दोस्तों बात करते हैं RUCHI SOYA की करंट वैल्यूएशंस की। RUCHI SOYA का जो प्रमोटर के पास जो अब होल्डिंग है वो निन्यानवे परसेंट के आसपास है। नौ सौ तैंतीस रुपये की जो क्लोजिंग है RUCHI SOYA की बारह जून की, उसके उस क्लोजिंग रेट के हिसाब से इसकी मार्केट कैपिटल लगभग सत्ताईस हज़ार करोड़ रुपए बैठती है। और RUCHI SOYA के जो एनुअल सेल्स हैं वो तेरह हज़ार करोड़ की हैं नेक्स्ट ईयर, लास्ट ईयर की, और नेक्स्ट ईयर का प्रोजेक्शन पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास है। पंद्रह हज़ार करोड़ की सेल्स, सत्ताईस हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल। ये हर तरह से वैल्यूएशंस कोई महंगे नहीं है और बाकी एफएमसीजी कंपनी से कंपेयर करो तो इन लाइन है या उनसे सस्ते ही हैं। कोई ऐसा बहुत महँगी वैल्यूएशंस यहाँ पर दोस्तों नहीं है। अब दोस्तों हम बात करते हैं ALOK INDUSTRIES की। ALOK INDUSTRIES NCLT में रेजोल्यूशन के लिए गया, वहाँ रिलायंस और जेएम फाइनेंशियल के कंसोर्शियम ने बिड किया। रिलायंस ने 37.7% स्टेक ले ली। जब वो स्टॉक डीलिस्ट हुआ एक्सचेंज से 30 जनवरी को, तो उसका प्राइस तीन रुपये तीस पैसे था और उसकी रीलिस्टिंग हुई उन्नीस रुपये के आसपास उन्नीस फरवरी 2020 को। दोस्तों वहाँ पर भी कंपनी ने रिलिस्टिंग के टाइम पे फेस वैल्यू को रिड्यूस कर दिया टेन टू वन में, यानी कि दस शे-, एक शेयर के बदले दस शेयर मिल गए और इक्विटी कैपिटल को 90% रिड्यूस कर दिया। तो उसका दोस्तों नंबर ऑफ शेयर्स पर एक नील इम्पैक्ट हुआ। वहां पर एक के बदले दस शेयर हो गए और 90% रिड्यूस हो गए, तो नंबर ऑफ शेयर सेम रह गए। यानी कि यानी कि डीलिस्टिंग के टाइम पे जिसके पास ALOK INDUSTRIES के शेयर थे तीन रुपये साढ़े तीन रुपये के हिसाब से, उस, उस दिन के प्राइस की मैं बात कर रहा हूँ, किसी ने ऊपर के रेट में लिया हुआ उसकी बात नहीं हो रही है, या हम नोशनल प्राइस मान के चल रहे हैं डीलिस्टिंग वाले डेट का। शेयर लिस्ट हुआ उन्नीस फरवरी को उन्नीस रुपये में, यानी कि तीन रुपये अस्सी पैसे का जिनके पास होल्डिंग्स थी पुरानी, अगर उन्होंने डीलिस्टिंग वाले डे लिया है उसको रीलिस्टिंग के टाइम पे पाँच गुने के आसपास प्रॉफिट मिल रहा था। रीलिस्ट होते ही शेयर में प्रॉफिट बुकिंग आनी शुरू हुई। सर्किट लगा छः अप्रैल के आसपास तक सर्किट लगता रहा। शेयर ने तीन रुपये साठ पैसे के आसपास का दोस्तों वहाँ लो बना लिया।
अब दोस्तों उसके बाद में शेयर UPPER CIRCUIT लगे शेयर में कुछ सेशन, कुछ सेशन में लोअर सर्किट लगी। जब शेयर छः रुपये अस्सी पैसे के आसपास था तब ये न्यूज़ ब्रेक हुई कि सिलवासा वाले प्लांट को इन्होंने पीपीई किट में कन्वर्ट कर दिया है। ये एक लाख पीपीई किट वहाँ पर रोज़ मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। दोस्तों वहाँ पर ये न्यूज़ ब्रेक होने के बाद में ये बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग प्रोडक्ट था उस टाइम पे और अभी भी बहुत डिमांडिंग है। रिलायंस जैसा प्रमोटर स्टॉक ने वहाँ से लगातार UPPER CIRCUIT हिट किया और आज उसका प्राइस उनतीस रुपये के आसपास है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आज का जो उनतीस रुपये का प्राइस है शेयर में, वहाँ पर कंपनी के वैल्यूएशन कहाँ स्टैंड करती हैं। दोस्तों पहले मैं पीपीई किट की बात कर लेता हूँ। पीपीई किट की मैंने पिछली वीडियोस में भी आपको बताया था, एक लाख किट पर डे के हिसाब से छः सौ पचास रुपये वो सेल के प्राइस पे सेल करें, उसको 90 डेज से मल्टीप्लाई करके पूरे क्वार्टर की सेल 580-590 करोड़ आती है। मैं ये भी मान लूँ 20 30 40 परसेंट कैपेसिटी वो बढ़ा देंगे, 700-800 करोड़ रुपए मैक्सिमम सेल पीपीई किट की मान लो एक क्वार्टर में ये जनरेट कर लेंगे। ALOK INDUSTRIES की दोस्तों जो पिछले क्वार्टर की सेल है वो लगभग 900 करोड़ रुपये के आसपास है और पिछले पूरे फाइनेंशियल ईयर की मैं बात करूं तो उसकी सेल 3000 करोड़ के आसपास है। हाउएवर 2015 में इनकी सेल कभी 22,000 करोड़ हुआ करती थी। पुअर मैनेजमेंट की वजह से और काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स की वजह से सेल्स और प्रॉफिट और मार्जिन लगातार गिरे हैं, तो ही कंपनी एनसीएलटी में चली गई, कंपनी पूरी तरह से डिफॉल्ट हो गई। तो करंट वैल्यूएशन के हिसाब से मैं देखता है वो लगभग लगभग तिरसठ सौ करोड़ रुपए के आसपास है। अगर मैं पूरा पीपीई किट का वैल्यूएशन पहले ले लूँ तो चारों क्वार्टर में मिला के जो पीपीई किट की सेल आएगी, मैं एनहेंस्ड दोस्तों ये अपनी कैपेसिटी बढ़ाते हैं, मैं उसको फैक्टर इन करके ये बात आपसे कह रहा हूँ कि लगभग 700 करोड़ के आसपास 3000 करोड़ की सेल की जितनी इनके लास्ट ईयर में थी पीपीई किट से कर लेंगे। कोर बिजनेस में भी चलो दोस्तों हज़ार दो हज़ार करोड़ की सेल आई, कोविड का इम्पैक्ट वैसे वहाँ पे काफ़ी है। तो दोस्तों अगर ये शेयर आज उनतीस रुपये के आसपास है और आप कह रहे हैं, जितने भी लोग ये बात बोल रहे हैं ये पाँच सौ रुपये चला जाएगा, अगर ये स्टॉक यहाँ से चार गुना सौ रुपये होता है तो इसकी जो मार्केट कैपिटल है वो पच्चीस हज़ार करोड़ के आसपास चली जाएगी और जो प्रोजेक्टेड सेल है वो लगभग लगभग पूरे साल की चार हज़ार पाँच हज़ार करोड़ मान लीजिए, सब चीज़ फैक्टर्ड इन करके। दोस्तों पाँच हज़ार करोड़ की सेल है कंपनी की और पच्चीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल, तो दोस्तों काफ़ी रिच वैल्यूएशन हैं। अब दूसरा फैक्ट, दूसरा पॉइंट पे बात करें दोस्तों, क्या ये पाँच सौ रुपये जा सकता है? दोस्तों अगर ये स्टॉक पाँच सौ रुपये चला जाता है तो वहाँ इसकी जो मार्केट कैपिटल बैठेगी वो एक लाख करोड़ से ऊपर बैठेगी। अब जिस कंपनी की प्रोजेक्टेड सेल पाँच सात आठ आठ हज़ार करोड़ मैक्सिमम है अगले दो तीन साल के प्रोजेक्शंस, क्या उसकी मार्केट कैपिटल एक सवा लाख करोड़ हो सकती है? ये आप दोस्तों अब खुद डिसाइड कर लीजिए। तीसरी बात दोस्तों कि RUCHI SOYA का और इसका आपस में कोई कंपैरिजन है ही नहीं। RUCHI SOYA की इक्विटी डाइल्यूशन की वजह से प्राइस में इतना बड़ा मूवमेंट लग रहा है, क्योंकि जब सौ शेयर के बदले एक शेयर रह गया तो ऑब्वियसली वो जो है पुराने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर के लिए RUCHI SOYA जो है डिलिस्टिंग प्राइस से सिर्फ तीन गुना ही ट्रेड कर रहा है और ये स्टॉक अब दस गुने के आसपास हो चुका। जो री रेटिंग की बात दोस्तों हो रही है वो ऑलरेडी काफ़ी हद तक शेयर बढ़ चुका है। अब दोस्तों पीपीई किट का यूफोरिया है, कंपनी का मैनेजमेंट चेंज हुआ है, कॉन्फिडेंस बढ़ा है, तो शेयर और भी ऊपर जा सकता है। मैंने ये वीडियो सिर्फ आपको ये वैल्यूएशंस बताने के लिए करी है और आपको ये समझाने के लिए करी है कि RUCHI SOYA का और ALOK INDUSTRIES का कोई कंपैरिजन आपस में किसी भी तरीके से नहीं बैठता है। दोस्तों अगर ये शेयर पाँच सौ रुपये चला गया तो कंपनी की मार्केट कैपिटल एक लाख करोड़ से ऊपर हो जाएगी, जो बड़ी बड़ी इस स्पेस की सारी कंपनी से बहुत ज़्यादा हो जाएगी दोस्तों, किसी भी तरह से जस्टिफाइड नहीं होगी। दोस्तों किसी भी दो शेयर्स का कोई कंपैरिजन नहीं होता, हर एक की balance sheet, authorised capital, share equity capital सब अलग अलग हो।